नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में। तो जो चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में लगे हुए बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आप तक नोटिफिकेशन पहुंच सके सबसे पहले जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करें। ठीक है, गवर्नमेंट जॉब आई है, सरकारी नौकरियां, जबरदस्त नौकरियां, बहुत अच्छी सैलरी है इसके अंदर, जबरदस्त तरीके से एक लाख तक से ऊपर की आपकी सैलरी बनने वाली है। शानदार वैकेंसी है, प्रिंसिपल की वैकेंसी इसमें इसमें आपकी ट्वेल्थ लेवल की वैकेंसी है, टेंथ लेवल की वैकेंसी है, आपकी ग्रेजुएशन, एम ए, मतलब हर तरीके की वैकेंसियाँ हैं इसके अंदर। ठीक है, तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिए पूरा। तो शुरू करते हैं वीडियो। तो पहली पोस्ट देखेंगे आप यहाँ पे, पहली पोस्ट जो है वो लेक्चरर इन स्पेशल एजुकेशन में दो पोस्टें हैं, यहाँ पे देख सकते हैं आप, एक अनरिजर्व है और एक एससी कैंडिडेट के लिए है। एज आपकी यहाँ पे चाहिए 45 ईयर्स और यहाँ पे लिख रखी है क्वालिफिकेशंस, आप क्वालिफिकेशंस देख सकते हैं। क्वालिफिकेशन में लिख रखा है कि आपके पास क्या क्या होना चाहिए, मास्टर डिग्री होनी चाहिए और वन ईयर का diploma in special education, BEd special education mentally retardation में होना चाहिए, टू साल का आपके आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगली पोस्ट देखेंगे यहाँ पे, पोस्ट जो है वो है असिस्टेंट एडमिनिस्ट्रेटिव, ठीक है, ऑफिसर की पोस्ट है ये, वन पोस्ट है, रिजर्व अनरिजर्व पोस्ट है, कोई भी भर सकता है इसमें, पैंतीस साल इसमें एज होनी चाहिए और क्वालिफिकेशन में आप देख सकते हैं सिर्फ बीए मांगा है, degree from a recognised university और फाइव ईयर्स का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। बहुत ही जबरदस्त पोस्ट है। अगली पोस्ट देखेंगे स्पेशल एजुकेशन टीचर, ठीक है, स्पेशल एजुकेशन टीचर लेवल सेवन रहेगा, सैलरी आपकी लगभग नब्बे हजार बनेगी इसमें और पैंतीस साल आपकी एज होनी चाहिए और इसमें मांगा है देखिए ग्रेजुएशन होना चाहिए आपके पास या आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए, ठीक है, एमआर में, और बीएड होना चाहिए या तो एमआर में, ठीक है। ग्रेजुएशन के साथ आपके पास डिप्लोमा होगा, बीएड होगा तो भी आप यहाँ पे एलिजिबल हैं। आरएसआई का आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। और पोस्टें कितनी है ये ये दो पोस्टें हैं, ठीक है, अनरिजर्व है, कोई भी अप्लाई कर सकता है, दो पोस्टें हैं। अगली पोस्ट देखेंगे यहाँ पे एलडीसी टाइपिस्ट की पोस्ट है, ये तीन पोस्टें हैं, अनरिजर्व की एक पोस्ट है, ओबीसी की एक है, एससी की एक है। यहाँ पे एज जो चाहिए अट्ठारह से सत्ताईस साल होनी चाहिए और आपके पास ट्वेल्थ पास, ट्वेल्थ पास के लिए ये वाली वैकेंसी है, ठीक है। नेक्स्ट पोस्ट जो इसके बाद रहेगी वो रहेगी हिंदी टाइपिस्ट और ये एक पोस्ट है, अनरिजर्व पोस्ट है ये, और ये एज पैंतीस चाहिए और इसमें चाहिए आपके पास सिर्फ टेंथ पास, ठीक है। कितनी क्वालिफिकेशन चाहिए, टेंथ पास यहाँ पे लिख रखा है। अगली पोस्ट देखेंगे आप यहाँ पे, ये है प्रिंसिपल के लिए पोस्ट, ठीक है, प्रिंसिपल लेवल बारह है, देखेंगे आप लेवल बारह, छिहत्तर सौ ग्रेड पे रहेगा, सैलरी बनेगी और नोएडा के अंदर है तो सैलरी बनेगी आपकी कम से कम डेढ़ लाख रुपए के करीब, ठीक है। पैंतालीस साल इसमें एज होनी चाहिए, इसमें क्वालिफिकेशन लिख रखी है, मास्टर डिग्री होनी चाहिए, एमएड और टेन ईयर का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए। अगर आप जॉब कर रहे हैं कहीं पर टीजीटी लेवल पे, पीजीटी लेवल पे, तो आपको यहाँ पे प्रेफरेंस मिलेगा और आपका सिलेक्शन होने के चांस पूरे बन जाएंगे प्रिंसिपल के लिए। अगली पोस्ट देखेंगे आप लेक्चरर ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट, वन पोस्ट है, ओबीसी के लिए रिजर्व है ये, चालीस साल एज होनी चाहिए और इसकी क्वालिफिकेशंस आप देख सकते हैं यहाँ पे है। और अगली पोस्ट यहीं पे है आपकी एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिसर की, अनरिजर्व वन पोस्ट है, चालीस साल एज होनी चाहिए, आपके पास एमबीए होना चाहिए। अगर आपके पास एमबीए और तीन साल का एक्सपीरियंस है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। अगली पोस्ट आप देखेंगे यहाँ पे ग्रुप बी पीएनडो की पोस्ट है, अनरिजर्व पोस्ट है, चालीस साल एज होनी चाहिए और आपके पास डिग्री होनी चाहिए पीएनडो में, प्रोस्थेसिस एंड ऑर्थेसिस में, ठीक है। जबरदस्त सेवन सीपीसी सैलरी यहाँ पे भी आपकी कम से कम साठ से सत्तर हजार बन जाएगी।
अगली पोस्ट है, आप यहाँ पे देख सकते हैं ओरिएंटेशन एंड मोबिलिटी की पोस्ट है, वन पोस्ट है, अनरिजर्व है और पैंतीस साल यहाँ पे एज होनी चाहिए और यहाँ पे ग्रेजुएशन होना चाहिए और ओरिएंटेशन मोबिलिटी में आपके पास डिप्लोमा या डिग्री होनी चाहिए, ठीक है। अगली पोस्ट देखेंगे असिस्टेंट प्रोफेसर मेडिकल पीएमआर, यहाँ पे एमबीबीएस की डिग्री चाहिए आपको और सत्तर हजार रुपये यहाँ पे सैलरी होने वाली है, शानदार सैलरी है यहाँ पे भी। अगली पोस्ट देखेंगे क्लिनिकल असिस्टेंट की, वन पोस्ट है और एज आपकी तीस होनी चाहिए, सैलरी मिलेगी आपको यहाँ पे फिक्स चालीस हजार। इसके बाद अगली पोस्ट देखेंगे, यहाँ पे क्लर्क की पोस्ट है, एक पोस्ट है और तीस साल आपकी एज होनी चाहिए और सैलरी यहाँ पे फिक्स रहेगी बाईस हज़ार। उसके बाद एक और असिस्टेंट प्रोफेसर मेडिकल पीएमआर की है, यहाँ फोर्टी फाइव एज रहेगी, एमबीबीएस की आपके पास डिग्री होनी चाहिए और सत्तर हज़ार सैलरी रहेगी। अगली पोस्ट देखेंगे यहाँ पे स्पेशल एजुकेटर ओरिएंटेशन मोबिलिटी, यहाँ पे पैंतीस साल आपकी एज होनी चाहिए, ओरिएंटेशन मोबिलिटी में आपके पास डिप्लोमा या डिग्री होनी चाहिए, फाइव ईयर्स का आपके पास एक्सपीरियंस होना चाहिए, चालीस हज़ार आपको फिक्स यहाँ पे सैलरी मिलने वाली है। अब यहाँ पे अप्लाई कैसे करना उसकी बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने लिख रखा है the application must be citizen of India, India का होना चाहिए, एक एक दो हज़ार चार के रूल लगेंगे यहाँ पे, आपको कोई भी पेंशन वगैरह नहीं दी जाएगी, ये लिखा हुआ है यहाँ पे ये।